जब भी भौतिक विज्ञान में हमारे को थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछते हैं कि ये दर, ये द्रव्य पे तरती तिर, तिर जाती है वस्तु, ये द्रव्य में डूब जाती है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन पे हमें सबसे पहले घनत्व पे जाना होगा कि जिस वस्तु का घनत्व अधिक होगा द्रव्य से वो वस्तु द्रव्य में डूब जाएगी और जिस वस्तु का घनत्व द्रव्य से कम होगा वह द्रव्य में तिर जाएगी। अगर उसके बाद में बल की बात करेंगे तो हम उत्प्लावन बल पे जाएंगे, क्योंकि उत्प्लावन बल ही घनत्व से संबंधित होता है। अगर हम आकृति के बारे में बात करेंगे कि इस द्रव्य की आकृति बड़ी या छोटी या इस प्रकार की होती है, तो हम पृष्ठ तनाव की बात कर रहा प्रश्न में, तो हम पृष्ठ तनाव से संबंधित आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे। अगर हमने द्रव्य से संबंधित ऊपर या नीचे जाने की क्रिया, यानी द्रव्य ऊपर जाता है नीचे जाता है, तो वहाँ केश नली की बात कर रहा है, तो वहाँ केश नली से संबंधित एग्जाम्पल के बारे में हमारे दिमाग में शीर्ष होना चाहिए। और उसी प्रकार से अगर हमारे शरीर में ठंडक या गर्माहट महसूस हो रही है तो हम ये देखेंगे कि ठंडक वाले एग्जाम्पल किस प्रकार के एग्जाम्पल होते हैं, तो वहाँ आँख मीच के हमको वाष्पीकरण की क्रिया घटित होती है, जो कि हमें हमारे को ठंडक महसूस होते हैं। क्यों हमारे शरीर का टेम्परेचर जब हमारी बॉडी के अनुसार होता है तो हमें ठंडक महसूस होती है, और हमारी बॉडी से ज़्यादा टेम्परेचर होने लगता है तो हमें गर्मी महसूस होती है। Thank you, all the best.